Hello all and welcome to Recognition I A S. Past year question series में हम लोग देख रहे थे ट्वेंटी एटीन का पेपर और इसमें हम लोगों ने लास्ट क्लास में पेपर टू के सेक्शन ए को डिस्कस किया था। अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सेक्शन नंबर बी, जो कि हमारा अगला सेक्शन है। तो फटाफट देख लेते हैं हम लोग क्या क्वेश्चंस थे और कैसे हमें स्ट्रक्चरिंग करनी थी और क्या कुछ पॉसिबिलिटीज़ हैं इन the future examination आने की, क्वेश्चंस के रिपीट होने की। सो, ये सब हमारे कल के क्वेश्चंस थे जिसको कि हम लोगों ने काफ़ी डिटेल में डिस्कशन किया हुआ था। And now this is the next question that we are going to discuss. Fifth का एक क्वेश्चन, ऑब्वियसली ये कंपलसरी क्वेश्चन था और आपको ये सारे क्वेश्चन करने थे। तो देखते हैं पहले क्वेश्चन में क्या है। क्वेश्चन में है discuss the socio economic problems associated with the left behind families of international migrants from India. जो लोग भी माइग्रेंट्स हैं, जो लोग भी फैमिली को छोड़ करके जा रहे हैं इंडिया से, उनके लिए क्या सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो क्वेश्चन के आपको कीवर्ड्स पता चल गए। क्वेश्चन को सिंप्लीफाई कर देते हैं। सिंपल के सिंपल आपको क्वेश्चन लिखना है कि सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम कौन कौन से हैं, किससे रिलेटेड रिलेटेड है आपके इंटरनेशनल माइग्रेशन से रिलेटेड। बस यही आपका क्वेश्चन है। बाकी जो चीज़ है वो ट्वेंटी एटीन का पेपर है और उस समय रोहिंग्यास का केस काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था और इसी वजह से क्वेश्चन पूछा गया है। सो सिंपल के simple this is the main question और यही क्वेश्चन ऐसा है जो ऑब्वियसली ये रिपीट होने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं। Even this has repeated itself already. So अगर यहाँ पर देखेंगे क्या स्ट्रक्चरिंग होनी चाहिए तो सिंपल स्ट्रक्चर है। यहाँ पर सबसे पहले आप बताएंगे कि प्रॉब्लम्स क्या है, problems and reason reason for migration. Clear. अब यहाँ पर देखिए कहीं पर भी रोहिंग्यास का केस नहीं बोला गया है, तो आप रोहिंग्या का केस नहीं बोलेंगे। आप बता सकते हैं कि हिस्ट्री से लेकर के आ सकते हैं, लाइक हिस्ट्री में इंडिया में आफ्टर पार्टीशन क्या सीन हुआ था, तो आफ्टर पार्टीशन के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से कह लीजिए कि माइग्रेशन हुआ था। इसके अलावा बाकी रोहिंग्या वाला माइग्रेशन हो गया। तो इस तरीके से आप माइग्रेशन का जो केस है वो दिखा सकते हैं कि जो माइग्रेशन है वो लगातार होती रहती है। इनफैक्ट कुछ इलीगल तरीके से भी होती है, तो इलीगल वेज को भी आप इंक्लूड करना चाहें तो कर सकते हैं। अब आ जाते हैं मेन मुद्दे पे, सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स क्या है। तो सोशियो प्रॉब्लम्स पहले आप बता सकते हैं एंड then फिर उसके बाद इकोनॉमिक प्रॉब्लम आप बता सकते हैं। दोनों में कुछ ज़्यादा खास डिफरेंस है नहीं, सिंपल के सिंपल आप लिख सकते हैं। सोशियो प्रॉब्लम में सिंपल वही हेल्थ की प्रॉब्लम, एजुकेशन की प्रॉब्लम, आइडेंटिटी की प्रॉब्लम, ठीक है, तो ये आपकी आइडेंटिटी की प्रॉब्लम हो गई। सोशल एक्सेप्टेंस की प्रॉब्लम, ठीक है, सोसाइटी एक्सेप्ट करेगी कि नहीं करेगी उसकी एक प्रॉब्लम होती है। तो four points you have written.
इकोनॉमिक साइड में आप आ जाएंगे तो यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम अपने आप में आ जाएगी, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, मिलेगा भी तो लो इनकम एम्प्लॉयमेंट, तो लो इनकम वेज, ठीक है, या एम्प्लॉयमेंट भी लिख सकते हैं आप एक प्रॉब्लम। दूसरी हाउसिंग प्रॉब्लम, भाई रहना भी तो है, रहना भी मुश्किल हो जाएगा, तो हाउसिंग प्रॉब्लम अपने आप में हो सकती है। इसके अलावा बाकी जो एक्सपेंसेस हैं उस expense and resource resource arrangement, इसकी प्रॉब्लम, तो ये भी एक तरीके से प्रॉब्लम ही है कहीं ना कहीं। ये माल्थस की थ्योरी एक तरीके से आप यहाँ पर कोट करना चाहे तो कर सकते हैं। एम्प्लॉयमेंट वाले थ्योरी में कार्ल मार्क्स की थ्योरी को आप कम इंक्लूड करना चाहें तो कर सकते हैं अगेन, क्योंकि यह पॉपुलेशन को लगातार बढ़ाएंगे, तो कार्ल मार्क्सियन मार्क्सियन जो थ्योरी है उसको भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपके पास कुछ पॉइंट्स आ गए, यहाँ पर भी आपके पास कुछ पॉइंट्स आ गए। जो मेन चीज़ यहाँ पर है आपकी माइग्रेशन की इशू, उस माइग्रेशन के बारे में लिख देंगे। यहाँ पर एक मॉडल आप इंक्लूड कर सकते हैं, और इनफैक्ट एक नहीं दो मॉडल आप इंक्लूड कर सकते हैं। एक दिखा सकते हैं पुल एंड पुश फैक्टर, तो यहाँ पर पुल एंड पुश फैक्टर के बारे में दिखा सकते हैं माइग्रेशन को लेकर के, और दूसरा अपॉर्चुनिटीज, ठीक है, अपॉर्चुनिटीज का केस लेकर के आ सकते हैं, ये भी आपका एक इक्वली गुड मॉडल हो जाएगा। तो ये आपका ली का मॉडल हो गया, तो ली के मॉडल को आपने लिख दिया, और दूसरा यहाँ पर आपने अपॉर्चुनिटी मॉडल लिख दिया। तो ये दोनों मॉडल्स आपके इस क्वेश्चन से रिलेटेड हो जाएंगे और इस तरीके से आपका ये आंसर कंप्लीट हो जाएगा। So this is all for this question. Second question आपका आता है कि explain the changing river course and their impact on the riparian population in India with suitable example. तो देखिए चेंजिंग कोर्स के बारे में है और साथ ही साथ में उनके इम्पैक्ट के बारे में है। तो यहाँ पर आप जो कंसेप्ट लेकर के आ सकते हैं वो रिवर इंटरलिंकिंग का ले आ सकते हैं कि रिवर इंटरलिंकिंग जब फेल होती है तो उसके कारण से यहाँ पर कोर्स में, रिवर के कोर्स में चेंज आ जाती है, और उस रिवर के कोर्स में चेंज आने के कारण से जो भी मैदानी इलाके में लोग रहते हैं, रिपेरियन पॉपुलेशन जो भी होती है, उसको काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट होते हैं। सूटेबल एग्जाम्पल के रूप में अगर लिखना चाहें तो आप ब्रह्मपुत्रा रिवर को लिख सकते हैं, एक तो ये चीज़। दूसरी काली रिवर के बारे में लिख सकते हैं, because ये भी बिहार का बोलते हैं ना, this is the sorrow of Bihar, तो इसको भी आप इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है। नॉट काली, तीस्ता, तीस्ता है सॉरी, तो तीस्ता रिवर जो है वो कहीं ना कहीं इस पॉइंट को लेकर के आ सकती है, अपने कोर्स को चेंज करती रहती है। तो यहाँ पर क्या है कि आपके पास एग्जाम्पल आ गया है। नाउ क्या स्ट्रक्चरिंग होनी चाहिए, स्ट्रक्चरिंग आप सिंपल लिख देंगे कि चेंजिंग कोर्स के बारे में आप बताएंगे, this is changing course of river, ठीक है, कोर्स ऑफ रिवर क्या होता है ये, तो यह बता देंगे आप एक तरीके से डेफिनेशन बोल लीजिए या क्या है, what it is and how, definition and how it happens, मतलब कि आप इसमें इसका रीजन भी बता देंगे। कीप इन माइंड ये दोनों ही चीज़ें फ्लो चार्ट के माध्यम से बनाई जाएंगी, तो यहाँ पर आपको फ्लो चार्ट ही दिखाना है, ठीक है।
यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये, जब भी आप रीज़न बताएंगे ऑब्वियसली फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया को आप इंक्लूड करेंगे ही करेंगे, अदरवाइज ये क्वेश्चन काफ़ी जनरल हो जाएगा। तो फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया को आप इंक्लूड करते हुए यहाँ पर लिखिए, ठीक है। अब इसके बाद से एक सेकेंड क्या हो गया, ओके। अब यहाँ पर इसके साथ ही साथ में आप इंक्लूड कर देंगे कि आखिर में क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। Problems because of problems because of course of मतलब कोर्स चेंज, ठीक है, जो चेंज किया गया है उसके कारण से क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। अब इस प्रॉब्लम में आप आ जाइए सब कुछ। सबसे पहले क्या है, सोशल प्रॉब्लम, इकोनॉमिक प्रॉब्लम, ठीक है, पॉलिटिकल प्रॉब्लम, तो ये दोनों प्रॉब्लम, इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम, ठीक है, और बाकी ठीक है। सोशल में आप क्या है कि यहाँ पर दिखा सकते हैं कि रिवर्स के कोर्स के कारण से यहाँ पर हाउसिंग प्रॉब्लम हो सकती है, हाउसिंग या फिर कह लीजिए जो भी यहाँ पर एक तरीके से रेसिडेंस प्रॉब्लम हो सकती है, जो लोग रहते होंगे उनके लिए एक दिक्कत हो सकती है, एक तो पहली चीज़ हो गई। दूसरा सर्वाइवल के भी प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, तो सर्वाइवल इशू भी हो सकता है, ठीक है। इकोनॉमिक प्रॉब्लम में आप ये कह सकते हैं कि जो आसपास की एलाइड एक्टिविटीज़ थी जो कि एनिमल हस्बेंड्री से रिलेटेड थी या एग्रीकल्चर था, वो कहीं ना कहीं जो है वो डिस्टर्ब हो जाता है because of the extra flooding और scarcity of water. Anything can happen because of the changing course of river and ultimately this is going to be ruined, खराब हो जाएगा। पॉलिटिकल प्रॉब्लम में आप ये लिख सकते हैं कि यहाँ पर जो भी लोग हैं उनको फिर पॉलिटिकल क्राइसिस का सामना करना पड़ता है because nobody is caring for them and यहाँ पर क्या है, इनको रिहैब कराने के लिए भी काफ़ी इश्यूज हो जाते हैं, तो रिहेबिलिटेशन इशू भी हो जाती है, पॉलिटिकल इग्नोरेंस भी रहती है, एंड चूंकि इनकी क्या है कि संख्या कम रहती है, then obviously there will be problem. And obviously यहाँ पर आप लिंक करना चाहें तो आप लिंक कर सकते हैं नर्मदा बचाओ, तो एक तरीके से नर्मदा बचाओ आंदोलन टाइप की चीज़ यहाँ पर भी हमें देखने को मिल सकती है। This kind of political pressure can be applied from the indigenous people जो कि यहाँ के लोग रहेंगे। इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम, बहुत सारे प्रॉब्लम है कि आप चेंजिंग कोर्स कर रहे हैं तो obviously you are impacting the environment and ultimately environment will reflect back in other manner. तो एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरी, फ्लोरा एंड फौना का लॉस हो जाता है और उस फ्लोरा एंड फौना के कारण से हमारी बायोडाइवर्सिटी पर भी काफ़ी फर्क पड़ जाता है, ठीक है। तीसरी चीज़, the man is directly connected with the ecology of the region, और अगर इकोलॉजी पर कोई भी प्रभाव पड़ेगा तो पिरामिड जो है, जो एनर्जी पिरामिड होती है वो भी डिस्टर्ब हो जाएगी and this will ultimately lead to rebalancing, यानी कि जो सक्सेशन वाला कंसेप्ट है उस सक्सेशन वाले कंसेप्ट को भी आप ले आ सकते हैं।
और यहाँ पर आप सेकेंडरी सक्सेशन को लिख सकते हैं। सो, देखिए कंटेंट आपके पास सब कुछ होता है, you have studied all the points that we have written here and बस आपको करना यही होता है कि चीज़ों को लिंक करना होता है और यही चीज़ आपको सीखनी है geography आंसर में, ठीक है। तो यहाँ पर basically I am not telling you, I am not arguing you with the concepts, I am arguing only with the structuring thing, ठीक है। तो कंटेंट आप ऑलरेडी डेवलप कर सकते हैं, you have studied the content और you will study the concept. बस ये कैसे लिंक करना है, कैसे एक जनरल चीज़ को optional में स्पेशल चीज़ में कन्वर्ट करना है, that you have to understand. जैसे कि यहाँ पर हम लोगों ने सक्सेशन के कंसेप्ट को स्पेशली इंक्लूड किया और वो भी हम लोगों ने एक स्ट्रक्चरिंग उस तरीके से की है कि हम इस कंसेप्ट को ले आ सकें। नर्मदा बचाओ, हमने स्ट्रक्चरिंग ऐसी की कि हम यहाँ पर ले आ सके। क्लियर हो गया। इस फिजियोग्राफी वगैरह को स्ट्रक्चरिंग ऐसी की ताकि हम लोग इसको ले आ सकें। अदरवाइज क्या है कि ये क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड gs का क्वेश्चन है, उसे optional में पूछ दिया जा रहा है। इनफैक्ट आज की डेट में यही किया ही जा रहा है, अलग अलग optional के क्वेश्चंस को gs में पुट किया जा रहा है और gs के क्वेश्चन को optional में पुट किया जा रहा है और उसके बाद से चैलेंजिंग पेपर बना दिया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है कि critical appraisal of factors affecting river water quality in India. तो बेसिकली यहाँ पर कुछ नहीं है, आपको एक तरीके से जो वाटर क्वालिटी है उसके बारे में बताना है, water quality and special focus आपको रखना है रिवर वाटर पर। अब देखिए रिवर वाटर कहाँ कहाँ से आती है। एक तो सबसे पहली चीज़ जो ग्लेशियल के थ्रू आती है रिवर, ठीक है, तो ग्लेशिएटेड ग्लेशिएटेड रिवर्स के बारे में आप बता सकते हैं, this is the purest river होती है, ठीक है। जो माउंटेन रिवर्स होती हैं वहाँ पर यहीं से पानी आता है, तो माउंटेन रिवर का भी केस आप दिखा सकते हैं। तो ये केस हो गया। दूसरा एक्वीफर में पानी फंसा होता है, एक्वीफर या फिर बोल सकते हैं ग्राउंड वाटर हो गया, यहाँ पर पानी होता है। थर्ड थिंग, जो भी झील होती है मतलब लेक्स जो होती हैं वहाँ पर भी रिवर से ही पानी पहुँचता है, ठीक है। तो ये भी क्या है, एक तरीके से इनक्लोज्ड वाटर बॉडी, तो इनक्लोज्ड वाटर बॉडी को ही हम लोग लेक बोलते हैं। तो लेक की जगह पर आप इनक्लोज्ड वाटर बॉडी लिखिए, ज़्यादा अच्छा ज्योग्राफिकल टर्म है, ठीक है। तो ये हो गया आपका। इसके अलावा आप ये कह सकते हैं कि रिवर वाटर को कई जगहों पर आर्टिफिशियली आर्टिफिशियली स्टोरेज भी बनाया जाता है, पानी पीने वगैरह लिया जाता है। तो अब इनकी ही क्वालिटी पर आपको कमेंट करना है। तो सबसे पहले स्ट्रक्चरिंग में आप ये लिख सकते हैं कि ओरिजिन ऑफ रिवर, तो origin of river and and quality of river की कैसे आखिर में क्या क्वालिटी होती है रिवर की, क्वालिटी ऑफ रिवर। जैसे कहा जाता है कि this is near about four percent of the water जो है, जितना भी अवेलेबल वाटर है उसका फोर परसेंट ये कैरी करती है। सो, ये एक important source of drinking water भी बन सकता है, सोर्स ऑफ ड्रिंकिंग वाटर।
तो इसके बारे में सबसे पहला पॉइंट आप दिखाएंगे, मतलब इंट्रोडक्शन में आप इसे दिखाएंगे। नंबर टू आप दिखाएंगे कि वाटर क्वालिटी क्या है। तो वाटर क्वालिटी के लिए कुछ नहीं करना है आपको, जो आपने इन्वायरमेंट में या geography में एक टेबल पढ़ा होगा जहाँ पर सबसे ज़्यादा ग्लेशियर का पानी हो गया, फिर उसके बाद से रिवर का पानी हो गया, लेक का पानी हो गया, ये सब जो साफ़ पानी होता है, ग्राउंड वाटर हो गया, मॉइस्चर हो गया, सॉइल मॉइस्चर, तो ये सब जो क्वालिटी ऑफ वाटर के बेसिस पे एक टेबल बनाई जाती है, उस टेबल को आपको या तो लिख दीजिए या फिर बना दीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। वाटर क्वालिटी आ गई। अब इसमें स्पेशली ये रिवर वाले पे फोकस किया गया है। रिवर को उठाइए, रिवर के कुछ एग्जाम्पल्स दीजिए, जैसे कि गंगा हो गई या यमुना हो गई या ब्रह्मपुत्रा हो गई या फिर महानदी, काली, जितनी भी रिवर्स हैं, इंडस, रावी, ब्यास, सतलज, सो कोई भी रिवर्स अगर आप उठाएंगे तो फिर उसके बाद से यहाँ पर आप इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं कि this is the quality of the river. Even अगर आप हिमाचल प्रदेश जाते हैं, कुल्लू मनाली वाले रास्ते पे अगर जाते हैं, जैसे क्या है, अगर आप लोगों से कोई गया होगा तो ये रास्ता होता है मनाली का, इधर कट जाता है और यहीं पहले से कुल्लू की ओर में कट जाता है रास्ता, और मणिकरण वगैरह भी चला जाता है। तो जो रास्ते पे आएंगे तो यहीं कुल्लू से जो रास्ता कटता है इसी के पास में आपको एक्वाफिना एंड जितने भी वाटर बॉटल्स हैं उनकी आपको यहाँ पर पैकेजिंग का मिल जाएगा कि पैकेजिंग यहाँ पर की जाती है। इनफैक्ट यहीं का जो पानी होता है, यहीं का जो वाटर होता है, उसी पानी को, रावी के पानी को ही लिया जाता है और अल्टीमेटली उसकी पैकेजिंग कर दी जाती है और मिनरल वाटर में ये बदल जाता है। सो ये होता है पूरा का पूरा पैकेजिंग सिस्टम। तो क्वालिटी ऑफ the water आप यहीं से स्टार्ट कर सकते हैं कि जितने भी हमारे वाटर प्लांट्स हैं, they all are situated in the Himalayan areas just because the quality of water is very in a very pure manner in that region. तो ये इस तरीके से आप स्टार्ट कर सकते हैं। बाकी इसके बाद से ये जितनी भी चीज़ें हैं चारों पॉइंट आप लिख सकते हैं एंड that's बस हो गया आपका आंसर ख़त्म। तो ये आपकी क्रिटिकल अप्रेजल करनी थी। तो यहाँ पर आप दिखाएंगे कि how the quality would have been अगर हमने कोई पोल्यूशन या कुछ नहीं किया होता, बट how it is, तो आज की डेट में कैसा है वो आप दिखा देंगे, because of the pollution, because of the industrial waste, because of the household waste, जितनी भी चीज़ें हैं all are going into the rivers through the drainage system and ultimately it is polluting and it is degrading the water quality of water in India. So इस तरीके से आप अल्टीमेटली इस पूरे के पूरे आंसर को लिखेंगे। Geography यहाँ पर क्या है? Geography यहाँ पर है कि सबसे पहले तो आपने इस ओरिजिन ऑफ रिवर के बारे में लिखा, this is geography here. And second thing कि आपने यहाँ पर ये जो क्वालिटी लिख दी है। थर्ड थर्ड थिंग आप दिखा सकते हैं फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया अगेन। तो जहाँ कहीं पर भी आपको समझ में ना आए एंड uh, अगर आपको लगे कि फिजियोग्राफी को हम कोट कर सकते हैं तो बिल्कुल आप कोट करिए। इनफैक्ट यहाँ पर हिमालयन और ग्रेट प्लेन्स इन दोनों का आप इस्तेमाल कर सकते हैं इन writing of this question. तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को हैंडल कर सकते हैं। तो again this is very general question, but आप थोड़ा सा optional के कुछ नॉलेज, कुछ मॉडल्स एंड कुछ थ्योरीज को लेकर के आप इस आंसर को लिख सकते हैं। क्लियर हो गया? Now next question है, examine the role of people's participation in successful decentralised planning in India. देखिए this is very good question and settlement geography का ये क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है and how we can draw concepts of settlement here. देखिए कभी भी प्लानिंग के बारे में आ गया तो हमारे पास दो तरीके होते हैं, एक तो सेटलमेंट के कंसेप्ट को हम लोग ले आ सकते हैं, दूसरा हम लोग रीजनल डेवलपमेंट प्लानिंग के कंसेप्ट को ले आ सकते हैं। तो ये तो बहुत ईजिली आ जाएगा। अब जरा देखते हैं हम लोग क्या क्वेश्चन है, क्या कंटेंट हो सकता है और क्या मॉडल हम लोग लगा सकते हैं। देखिए कई लोगों को प्रॉब्लम होती है कि हम मॉडल को इंटीग्रेट नहीं कर पा रहे हैं, पर्सपेक्टिव इन ह्यूमन geography के कंसेप्ट को नहीं ले आ पा रहे हैं। देखिए एक फॉर्मूला आपको ये बताया जा सकता है कि आप जितने भी मॉडल्स हैं या जितने भी पर्सपेक्टिव इन ह्यूमन geography के कंट्रीब्यूटर्स हैं उनको आप लोग ए फोर शीट पर केवल नाम और उनका काम इतना बस लिख लीजिए। नाम क्या है और उसका काम क्या है, मतलब थीम क्या है, that's all. अब बाकी प्रैक्टिस करिए। जब आप प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे, pick the geographer, pick the model and write in the relevant questions. इस तरीके से क्या होगा, धीरे धीरे आप देख देख करके जो लिख रहे होंगे धीरे धीरे वो अपने आप चीज़ें आपको याद हो जाएंगी and you will be able to recall the name of the geographer and the theories and ultimately you can put in a question and this will certainly give you a better answer. ठीक है, तो धीरे धीरे देखिए शुरू में क्या है, शुरू में हमेशा ओपन पेपर टेस्ट करना चाहिए। तो ओपन पेपर का मतलब ओपन नोट्स लिख लीजिए और अल्टीमेटली अपने आंसर्स को लिखिए, ओपन नोट्स के बेसिस पे लिखिए। Do not pressurize your brain. हमेशा ब्रेन को आप डार्विन की थ्योरी पर फोकस किया करिए। डार्विन बोला था evolution, and evolution will happen when you give them environment. तो इन्वायरमेंट दीजिए उस हिसाब से, तभी इवोल्यूशन होगा। दिमाग को अगर अब बचपन से शुरू से आपने अभी तक अगर मान लेते हैं पॉइंट फाइव परसेंट केवल ब्रेन का इस्तेमाल किया है और झटके से आप चाह रहे हैं कि नहीं हम पाँच परसेंट इस्तेमाल करने लगे, तो ये जो टेन टाइम्स है आपका दिमाग भ्रष्ट कर जाएगा। तो ये जो है ये काम ऐसे नहीं करना है, आपको धीरे धीरे लेकर के आना है, point five, point six, point seven, point eight, तब आपको फाइव परसेंट तक लेके आना है। सो दिमाग जिस हिसाब से चल रहा है उसी हिसाब से लेकर के आएंगे, नहीं तो मेडिकल इमरजेंसी हो सकती है। So keep in mind that. ठीक है, चलिए खैर, सो, यहाँ पर अगर आप क्वेश्चन देखेंगे तो रोल के बारे में बात करना है, एग्जामिन करना है, पीपल्स पार्टिसिपेशन करना है, सक्सेसफुल डिसेंट्रलाइज प्लानिंग, यानी कि आपको क्या करना है कि हमारे यहाँ पर कोई एक ऐसी प्लानिंग हो रही है जहाँ पर थ्री टीयर ऑफ गवर्नमेंट का इस्तेमाल हो रहा है, थ्री टीयर गवर्नमेंट मतलब कि सेंट्रल गवर्नमेंट भी पार्टिसिपेट कर रही है, स्टेट गवर्नमेंट भी पार्टिसिपेट कर रही है और लोकल गवर्नमेंट भी पार्टिसिपेट कर रही है। इस लोकल के साथ साथ पीपल्स का भी, जनता का भी पार्टिसिपेशन हमें देखने को मिल रहा है। जैसे छोटा सा एग्जाम्पल, मनरेगा, एम जी नरेगा। अब देखिए इसमें क्या है कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट ये दोनों पार्टिसिपेट कर रही हैं। कैसे पार्टिसिपेट कर रही हैं? पैसे से पार्टिसिपेट कर रही हैं, सिक्सटी फोर्टी का रेशियो होता है, तो यहाँ पर दोनों गवर्नमेंट पार्टिसिपेट कर रही है। तो लोकल वाला क्या कर रहा है? अरे लोकल वाला ही तो ओरिजिनल काम कर रहा है, पैसा ये लोग उठा करके लोकल को देंगे। अब लोकल में जो भी ग्राम प्रधान होगा उस वो ग्राम प्रधान एक्चुअल में मॉनिटरिंग करेगा। तो यहाँ पर जो एक्चुअल मॉनिटरिंग का काम है वो ग्राम प्रधान ही कर रहा होता है। मतलब सेंट्रल और स्टेट वाले तो इसको फाइनेंशियल हेल्प कर देते हैं, लेकिन जो रियल वर्क होता है वो ग्राम प्रधान को ही करना होता है, मॉनिटरिंग करना होता है, वर्क का ऑडिट करना होता है। मतलब ए टू जेड एक तरीके से कह लीजिए कि सर्वे सर्वा जो है ग्राम प्रधान ही रहेगा। और यही कारण है कि ग्राम प्रधान का चुनाव बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है जब से मनरेगा चलना शुरू हो गया है। सो, ठीक है, चलिए खैर अब डॉलर्स के बारे में आप मत सोचिए, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर क्या है कि पीपल्स का पार्टिसिपेशन भी इंपॉर्टेंट है एंड मनरेगा में काम कौन करता है? ऑब्वियसली पीपल। और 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 new concept has emerged, social audit. तो ये जो सोशल ऑडिट है अगेन ये भी जो है इस पीपल्स के पार्टिसिपेशन को ही और ज़्यादा कर दिया है। सोशल सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन ये सब इन्वॉल्व हो रही है यहाँ पर और अल्टीमेटली ये पूरा सिस्टम बन रहा है। तो आपको एक आइडिया लग गया होगा कि हमारा क्वेश्चन क्या है, क्या लिखना है हमें। अब यहाँ पर देखिए नरेगा से आपको केवल और केवल एग्जाम्पल दिया गया है। एक्चुअल में इस क्वेश्चन का मेन मोटिव जो है वो है रेन वाटर हार्वेस्टिंग, इसके अलावा वाटर शेड मैनेजमेंट, इसके अलावा मनरेगा तो है ही। अब इस मनरेगा से क्या कर सकते हैं आप? इससे आप कुछ भी कर सकते हैं, रोड डेवलपमेंट कर सकते हैं, हाउसिंग डेवलपमेंट कर सकते हैं, मतलब एनीथिंग you can do. अब इस चीज का इस्तेमाल आप कहीं पर भी कर सकते हैं। The most important thing here is the watershed management that you need to focus. Focus में आपको वाटरशेड मैनेजमेंट ही रखना है and in fact we have discussed a lot about watershed management techniques. Clear हो गया क्या चीज़ है और कैसे ये पार्टिसिपेट कर रही है। ये तो हुआ क्वेश्चन को समझना। क्वेश्चन में ये नहीं पूछा है कि क्या होता है, क्वेश्चन में पूछा है कि एग्जामिन करना है रोल पीपल के पार्टिसिपेशन का इन ऑल this thing. तो लोग कैसे पार्टिसिपेट कर रहे हैं इसके बारे में आपको बताना है कि हाँ पार्टिसिपेट कर रहे हैं और कैसे कर रहे हैं। तो देखिए पीपल्स का पार्टिसिपेशन कई तरीके से हो सकता है। एक तो एम्प्लॉयमेंट के ज़रिए हो सकता है कि एम्प्लॉय हो रहे हैं, दूसरा इससे सर्विस ले रहे हैं, तीसरा सोशल ऑडिट कर रहे हैं, जैसे सोशल ऑडिट, ठीक है। और लास्टली आप ये कह सकते हैं the fourth number पे यहाँ पर सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन के माध्यम से कि यहाँ पर ये मॉनिटरिंग की जा रही है, ठीक है।
एम्प्लॉयमेंट में अगेन आप आ जाएंगे, किसी को भी उठा लीजिए, चाहे रेन वाटर हार्वेस्टिंग या वाटर शेड मैनेजमेंट या फिर नरेगा, किसी को भी उठा लीजिए, सब में क्या है कि ultimately the local people are going to be employed for the development of the work या फिर for the planning of the work, and ultimately इस तरीके से चीज़ हो जाएंगे। सर्विसेज के बेसिस पे household will get a source of water और एनीथिंग, चाहे हाउसिंग पा रहे होंगे तो हाउसिंग मिल जाएगा, कुछ भी जो भी कंस्ट्रक्शन हो रही होगी जिस पे प्लानिंग चल रही होगी, they will get that, ठीक है। तो इस तरीके से इस पूरे क्वेश्चन को आप हैंडल कर सकते हैं। Again not very easy question but not so tough question, बस क्वेश्चन को आपको समझने की देरी थी, that's all, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, describe the socio spatial consequences of the recent Nipah viral encephalitis in India. अब देखिए नेपा वायरस है, इसको आप काट करके इनफैक्ट कोरोना वायरस भी कर सकते हैं। कोरोना वायरस इनफैक्ट काट करके आप कोई भी डिजास्टर कर सकते हैं, इनफैक्ट काट करके आप कोई भी पैंडमिक कर सकते हैं। मतलब क्वेश्चन समझ रहे हैं किस किस तरीके से फ्रेम हो सकता है। तो एनी टाइप ऑफ क्वेश्चन कोई भी आता है वो एक डिजास्टर का क्वेश्चन है, और इस डिजास्टर के क्वेश्चन को आप सिंपली आपको क्या करना है, सोशियो स्पेशियल कंसीक्वेंस किस केस में, डिजास्टर के केस में। बस डिजास्टर मैनेजमेंट में काफ़ी इजी क्वेश्चन है ये और easily you can write again. So यहाँ पर क्या है, सोशियो स्पेशियल कंसिक्वेंसेज में क्या क्या लिख देंगे, तो देखिए एक तो आपको सोसाइटल बताना है क्या इंपैक्ट हुआ, साथ ही साथ में स्पेशियल मतलब कि जगह के हिसाब से, लोकेशन के हिसाब से क्या क्या चेंजेस आए हैं उसी को आपको बताना है। तो देखिए सोसाइटल में आप आ जाएंगे तो कई सारी चीज़ें अगेन बता सकते हैं, जैसे एजुकेशन सिस्टम के बारे में बता सकते हैं, हाउसिंग के बारे में बता सकते हैं, पॉपुलेशन के बारे में बता सकते हैं, ठीक है, सेटलमेंट के बारे में बता सकते हैं, इसके अलावा आप हेल्थ के बारे में बता सकते हैं। तो हमारे पास कई सारे पैरामीटर होते हैं, वुमेन के बारे में बता सकते हैं, चिल्ड्रन के बारे में बता सकते हैं। मेल को बताएंगे, अरे नहीं मेल तो हमेशा ही जो होता है बेचारा दुत्कारा जाता है, तो मेल छोड़ दीजिए। फिर आ गया क्या, स्पेशियल। स्पेशियल में क्या है, अलग अलग तरीके से आ जाइए, जैसे हिमालयन या फिर माउंटेन रीजन पे आ जाते हैं, ये हो गया माउंटेन रीजन। फिर उसके बाद से प्लेन रीजन पे आ जाइए, फिर उसके बाद से पेनिनसुलर इंडिया पे आ जाइए, फिर वाटर स्केर्स रीजन पे आ जाइए, ठीक है, फिर उसके बाद से आइलैंड नेशन पे आ जाइए, मतलब आइलैंड स्टेट्स पे आ जाइए, यूटी जो भी है आइलैंड रीजन्स पे आ जाइए, कोस्टल एरियाज पे आ जाइए। तो हमारे पास ये स्पेशियल भी हो गया। अब यहाँ पर आपको चेंजेस के बारे में बताना है, तो किस तरीके से आप बताएंगे। अच्छा एक और चीज़ यहाँ पर developing states and developed states के बेसिस पर भी आप जा सकते हैं, तो दोनों ही माध्यम से आप यूज़ कर सकते हैं।
क्लियर हो गया क्या है? तो अब कोई भी डिजास्टर आती है, चाहे वो निपा वायरस हो रहा हो, चाहे वो कोरोना वायरस हो रहा हो, चाहे कोई पैंडमिक फैल रहा हो, उसमें क्या होता है कि सबसे पहले जो सबसे वल्नरेबल होते हैं चिल्ड्रन एंड सीनियर सिटीजन, उनको सबसे पहले क्या है कि अलग किया जाता है। तो सबसे प्रोटेक्टेड एरिया में यानी कि विलेजेस में इनको तुरंत के तुरंत रख दिया जाएगा, या फिर एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन वाले एरिया में इनको रखा जाएगा, because these are very vulnerable things in our society. ठीक है, बाकी वुमेन को क्या होता है कि वुमेन को भी सेकंड मोस्ट वल्नरेबल कंपोनेंट आप मान के इनको भी हैंडल कर सकते हैं। बाकी हेल्थ हो गया, पॉपुलेशन हो गया, सेटलमेंट हो गया, हाउसिंग हो गई, एजुकेशन हो गई, इन सबको भी आप लिंक कर सकते हैं। इनफैक्ट कोरोना के टाइम पे आपने देखा होगा कि किस तरीके से गवर्नमेंट हैज़ डन कि पी डी एस भी काफ़ी तेज़ी से चल रहा था, अन्न दिया जा रहा था, मतलब कि जितने सीरियल्स हैं, फूड है, ये सब प्रोवाइड किए जा रहे थे। मार्केट क्लोज कर दी गई थी, लेकिन मार्केट की जो भी चीज़ें हैं वो ट्रांसपोर्ट, जो कनेक्टिविटी है वो बरकरार रखा गया था। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर सोशियो स्पेशल कंसिक्वेंसेस के ही माध्यम से आपको बताना है। So you can expect this question, very important question for this year examination also, क्योंकि हमने एक पैंडेमिक फेस किया हुआ है, in fact we are facing it, तो एक क्वेश्चन इस पर बन सकता है। So keep in mind and this can be asked again. तो इस पर एक फ्रेमवर्क आप बना सकते हैं। स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर में ज़्यादा कुछ खास नहीं, आपको सिंपली एक जो इंट्रोडक्शन होगी वहाँ पर आप सबसे पहले एक डिजास्टर्स के बारे में बता देंगे। अब ये डिजास्टर कुछ भी हो सकता है, पैंडमिक, कोई भी कोई भी पैंडमिक हो सकता है। इसके रीजंस आप बता सकते हैं या फिर इसके रीज़न का आप फ्लो चार्ट एक बना सकते हैं। अगर कोई रीज़न, अब जैसे कोरोना का कोई रीज़न नहीं है, उसका कोई रीज़न इनफैक्ट पता भी नहीं है तो आप लिखेंगे भी नहीं, लेकिन इसके कारण से जो चेंज आया है उस चेंज पर एक फ्लो चार्ट जरूर आप बनाएंगे। तो एक चेंज के कारण से फ्लो चार्ट कि कैसे ह्यूमन लाइफ चेंज हुई है, या सोशल लाइफ कैसे चेंज हुई है, या इकोनॉमिक लाइफ कैसे चेंज हुई है, या फिर पॉलिटिकल लाइफ कैसे चेंज हुई है, समझ में आया? तो ये जो चेंजिंग इन्वायरमेंट है उस चेंजिंग को भी आप दिखाएंगे, एक्सप्लेन करेंगे सेकंड वाले पैराग्राफ में या फिर सेकंड पॉइंट में। फिर आप तीसरे पॉइंट में आ जाएंगे मेन मुद्दे पे, जो यहाँ पर सोशियो स्पेशियल कंसिक्वेंसेस निकल के आ रहे हैं। तो सोशियो स्पेशियल में यही जो पॉइंट बताए गए हैं स्पेशियल को इस सोशल के साथ में कनेक्ट करके अल्टीमेटली आप लिख देंगे और अल्टीमेटली एक कंक्लूजन लिख देंगे, क्या? मिटिगेशन। तो mitigation is the technique for conclusion for this question. Clear हो गया? इजी क्वेश्चन था, ज़्यादा कुछ खास नहीं था, बस आपको थोड़ा सा डिकोड करना था और फिर अल्टीमेटली आंसर आपका तैयार हो गया। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि illustrate with example the endeavours undertaken in augmenting conservation of water and vegetation in India. तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर केवल और केवल क्वेश्चन आपका है कि कंजर्वेशन के कारण से, मतलब जो भी हमने conservation of water and vegetation अभी तक किया है उसके कारण, मतलब उसके कुछ स्टेप्स जो लिए गए उस स्टेप्स को आपको बताना है कि क्या क्या हमने स्टेप्स लिए हैं, क्या क्या, मतलब एग्जाम्पल के बेसिस पे आपको बताना है।
अब देखिए बहुत सारी चीज़ें की गई हैं, जैसे वाटर के कंजर्वेशन के लिए we have started rain water harvesting. Even Tamil Nadu, Andhra Pradesh के एरियाज़ में तो अगर आपके मैप में, नक्शे में अगर रेन वाटर हार्वेस्टिंग नहीं है घरों में, अगर कोई स्ट्रक्चर नहीं बनाया गया तो आपका मैप, नक्शा ही नहीं पास होता है। So this is very important and this is very good step so that every household should have a tendency and attitude to at least uh, conserve the water that is uh, going to be through rain water. ठीक है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। वाटरशेड मैनेजमेंट को लेकर के गवर्नमेंट ने काफ़ी अच्छा एक स्टेप लिया है। रिवर इंटरलिंकिंग को लेकर के गवर्नमेंट ने काफ़ी अच्छा स्टेप लिया है, क्योंकि बहुत सारी रिवर्स ऐसी हैं जो रेन वाटर मतलब कि बारिश के दौरान में काफ़ी अच्छा वॉल्यूम ऑफ वाटर रिसीव करती है, लेकिन अल्टीमेटली वो अंतिम जा कर के मिल जाता है ओशियन में, तो वाटर का हम यूज़ नहीं कर पाते हैं। जब इंटरलिंकिंग कर देंगे तो उससे क्या होगा कि जो भी रेन फेड वाटर्स हैं, रेन फेड जो रिवर्स हैं, वो उस रिवर के साथ में मिल जाएंगी जिसमें हमेशा पानी बना होता है। तो इस तरीके से क्या है कि कभी भी वाटर प्रॉब्लम नहीं होगी। एग्जाम्पल के तौर पे आप लिख सकते हैं केन बेतवा इंटरलिंकिंग, या फिर आप महानदी इंटरलिंकिंग पे चले आ सकते हैं। तो जितने भी इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट्स वगैरह किए गए हैं, या लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट जैसे अभी तेलंगाना में किया जा रहा है कालेश्वरम, ठीक है, तो वो भी एक इरिगेशन प्रोजेक्ट है, उसको भी आप लिख सकते हैं। पोलावरम, तो इसको भी आप लिख सकते हैं। ठीक है, नॉर्थ ईस्ट में भी इसी तरीके से रिवर इंटरलिंकिंग किए जा रहे हैं, तो वहाँ पर भी आप लिख सकते हैं। These are important steps and these are important examples for conservation of water and vegetation, obviously साथ ही साथ में वेजिटेशन भी हो जाएगा। क्लियर हो गया। अब देखिए यहाँ पर ये मुद्दे तो आप लिख लेंगे, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन उठता है कि geography क्या लिखें, क्योंकि देखिए ना तो हमने कोई वाटर से रिलेटेड कोई geography पढ़ी है, कोई मॉडल पढ़ा है, ना तो वेजिटेशन से रिलेटेड कोई geography कोई आ, हमने मॉडल पढ़ा है। तो यहाँ पर देखिए आपके पास एक ही मात्र एकमात्र उपचार बचता है, फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया। तो फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया को आपको कोट करना ही पड़ेगा, अदरवाइज आपका जो क्वेश्चन है, जो आंसर है, वो काफ़ी जनरल हो जाएगा। तो फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया को कवर करेंगे और यहाँ पर आप बेसिकली बताएंगे वाटर स्केयर्स रीजियन, यानी कि पेनिनसुलर इंडिया वाला पार्ट आप बताएंगे, और वाटर रिच रीजियन यानी कि जो हमारा माउंटेन रीजियन है और जो ग्रेट प्लेन्स है उसके बारे में आप बताएंगे कि how and why these resources, these areas are water scarce, और जो भी एरिया में वाटर ज़्यादा है तो क्यों ज़्यादा है, तो रीज़न बिहाइंड it. And अगर कोई मॉडल कोट करना चाहे तो आप कोट कर सकते हैं, जो भी लोग एक्सप्लेन किए हैं, जो भी ज्योग्राफर, जो भी साइंटिस्ट, जो भी जियोलॉजिस्ट ने कवर किया है, जो भी डिस्कस किया है, वो आप बता सकते हैं इस क्वेश्चन में। तो this is all for this question. एक ऐसा क्वेश्चन है जहां पर आपको geography ज़बरदस्ती लिखनी पड़ेगी, क्योंकि this question is like very simple, straight forward general question, ठीक है। लेकिन यहाँ पर इस माध्यम से, इस geography के माध्यम से यहाँ पर आप लिख सकते हैं अपने मॉडल को।
क्लियर हो गया क्या चीज़ है? ओके, now next thing आ जाते हैं, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ पर जो आप काम कर सकते हैं, अगर आप it all depends कि how comfortable you are with the theories, then only you can integrate what I am going to suggest you. देखिए क्या है कि we have different different type of vegetation in different different region and this vegetation is obviously a function of climate change, ठीक है। अब देखिए क्लाइमेट चेंज के बेसिस पर क्या है कि हमारी वेजिटेशन की अपनी रीजन बन जाती है और ये जो रीजन है वो अलग अलग लोगों के द्वारा बताया गया था। जैसे आर एल सिंह ने बताया हुआ है अपना एक क्लाइमेटिक या फिर कह लीजिए कि वेजिटेशन का एक क्लासिफिकेशन बताया हुआ है कि इस जोन में क्या क्या होती है। एग्रो रीजनलाइजेशन जैसे टेक्निक जो है उसके बारे में बताया गया है। तो ये जो टेक्निक है, ये जो मॉडल है, you can use this, क्योंकि अब यहाँ पर देखिए डायरेक्टली आर एल सिंह का क्लासिफिकेशन आप नहीं लिख सकते हैं, but you can use the concept of climate change कि क्लाइमेट चेंज नहीं, vegetation is function of climate and if the change in climate is happening or if there is loss of vegetation, it will obviously lead to a problem in climate and this will ultimately result in a huge disastrous thing, and that is why we need to conserve the vegetation and we need to conserve the climate also, and based on that we can take the input from R L Singh. So it all depends on comfortability ki will you be able to modify the concept, modify the theory in the um, alignment with the question or not. बाकी इसको आप लोग प्रैक्टिस uh, कर सकते हैं, जो मैंने बताया यहाँ पर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं and you can obviously send for evaluation कि whether you have written it in a correct direction or not, ठीक है। Now the next thing आ जाते हैं अपने, काफ़ी uh, हम लोगों ने एक uh, बड़ा क्वेश्चन कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाता है strategies of integrated development of island territories. This is a very straightforward, very easy question, directly Majid Hussain book से उठाया हुआ क्वेश्चन है, तो आप सीधे इस बुक से कंटेंट को ले सकते हैं। यहाँ पर आपकी स्ट्रक्चरिंग क्या होगी, स्ट्रक्चरिंग आप सीधे सीधे सबसे पहले फिजियोग्राफी के बारे में बता देंगे और फिजियोग्राफी में आपका स्पेशल फोकस होगा आइलैंड्स पर, ठीक है। एक फ्लो चार्ट आप इंक्लूड कर सकते हैं आइलैंड के डेवलपमेंट को लेकर के, how this is getting developed, ठीक है। अब इसके बाद से आ जाते हैं यहाँ पर कि प्रॉब्लम्स क्या हैं, what are the problems of islands, और इस प्रॉब्लम का अगेन आप एक फ्लो चार्ट ही बनाएंगे। अच्छा, यहाँ पर क्या है, एक इंडिया का मैप बना करके आइलैंड्स को दिखा दीजिए कि कहाँ कहाँ पर हमारे आइलैंड, जैसे व्हीलर आइलैंड, लक्षद्वीप हो गया, अंडमान निकोबार हो गया, बाकी और भी कई सारे आइलैंड्स हैं जो कि आप जान रहे हैं और उसको आप ले आ सकते हैं, ठीक है।
तो ये प्रॉब्लम्स को आप बता सकते हैं। फिर अल्टीमेटली इस प्रॉब्लम के साथ कनेक्ट कर दीजिए कि how it can be developed, मतलब इसका इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट क्या है। तो इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट का फिर आप एग्जाम्पल, एक सस्टेनेबिलिटी का आप एग्जाम्पल बता देंगे कि कैसे हमें लिखना है। सो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ यहाँ पर बताने की चीज़ नहीं है। बस आपको ध्यान रखना है कि आप economic activities, political activities, social life, economic life सबको इंटीग्रेट कर दीजिए along with the climatic disasters which is going to be there in the island territories. ठीक है, एनवायरनमेंट में आप लॉस एंड डैमेज वाला भी क्लॉज लेकर के आ सकते हैं because that is again very very much relevant for this question. ठीक है, और इससे क्या है कि आप पेरिस कन्वेंशन, वार्सा पैक्ट ये सब ले आ करके इंटीग्रेट कर सकते हैं and that will again be a very useful thing. देखिए आपको क्या है कि हमेशा ये ध्यान रखना है कि कैसे अपने कंटेंट को हम लोग आंसर में ले आ सकते हैं। अब डायरेक्टली कोई भी कंटेंट नहीं आ सकता। देखिए क्वेश्चन ऐसा है कि डायरेक्टली आप कोई कंटेंट ला नहीं पाएंगे, लेकिन आप अपनी बातों को लिंक करते हुए तब लिख सकते हैं। अब डिजास्टर के केस को आइलैंड टेरिटरीज में इजीली लिख सकते हैं और उस डिजास्टर में लॉस एंड डैमेज के क्लॉज को ईजिली लिख सकते हैं। उस लॉस एंड डैमेज के बेसिस पे आपका पूरा का पूरा एक कंटेंट तैयार पड़ा हुआ है, पूरे कन्वेंशंस तैयार पड़े हुए हैं। तो बस ऐसे ही आपको लिंक करना होता है। तो आपको एक ही चीज़ मेंटेन करना होता है, आंसर का फ्लो नहीं बिगड़ना चाहिए, तो फ्लो आपका बना रहना चाहिए। कभी भी ये नहीं लगना चाहिए कि यार कोई अलग डायरेक्शन में जा रहा है या किसी, तो यहाँ पर क्या है, कभी भी किसी पॉलिटिकल लीडर का अगर आप स्पीच सुनेंगे तो आपको फ्लो देखने को मिलेगा। In fact this is the best source for learning. तो आप ये इसलिए एम्फेसाइज नहीं किया जाता है कि आप पॉलिटिक्स फिर समझना शुरू कर देंगे and that is not required for this examination. लेकिन अगर आपको फ्लो समझना है then obviously you can follow any of political speech. Next question पे आते हैं, cross border terrorism has implication on border area development programme, example it example with develop suitable development. Again देखिए रीजनल डेवलपमेंट एंड प्लानिंग का क्वेश्चन है एंड यहाँ पर क्वेश्चन है बॉर्डर एरिया मैनेजमेंट या फिर बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम। अब देखिए ये जितने भी डेवलपमेंट प्रोग्राम है ये सब नाइनटीन सेवेंटी फोर के कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम से निकल करके आए हैं। हालांकि उस समय जो कमांड एरिया डेवलपमेंट प्रोग्राम था वो रीजनल डेवलपमेंट के लिए था, जैसे इरिगेशन के लिए, न्यूट्रिशन के लिए, या फिर ड्रॉट एरिया के लिए हो गया, या फिर जो जहाँ पे वाटर की अवेलेबिलिटी है उसके लिए हो गया। तो इनके लिए command area development programme start किया गया था। But as part of result, as part of the success of command area, border area development programme ये सब भी बाद में लॉन्च कर दिए गए थे। अब जैसे जनरली क्या होता है, बॉर्डर एरिया में जनरली माउंटेन होते हैं, तो माउंटेनियस ही सबसे घातक होता है, क्योंकि यहाँ पर क्रॉस बॉर्डर बहुत ईजिली हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर इन्फिल्ट्रेशन बहुत ही तेज़ी से होता है because of जो माउंटेन पासेज हैं वहाँ से ये लोग निकल करके आ जाते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन यही है कि इम्प्लीकेशन क्या है, तो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का implication on border area development क्या है। तो कुल मिलाकर के यही है कि बॉर्डर एरिया डेवलपमेंट प्लानिंग है, इम्प्लीकेशन यही है कि प्लानिंग करना पड़ेगा और उसी प्लानिंग को आपको बता देना होगा कि यहाँ पर geography के बेसिस पे हमें देख करके सिक्योरिटी मेजर्स लगाने होंगे, जो भी टोपोग्राफी है उसको प्रॉपरली एड्रेस करना होगा, जो भी बंकर्स वगैरह बनाए जा रहे हैं उसकी स्टेबिलिटी को देखना होगा, डिज़ास्टर्स को देखना होगा, अर्थक्वेक को देखना होगा कि किस तरीके से क्या हो रहा है, सोशल जो भी सोशल चीज़ें हैं उसको देख सकते हैं, कनेक्टिविटी को, ट्रांसपोर्ट को मेंटेन करना होगा। क्लियर हो गया। तो ये सब जो इंडिकेटर्स हैं या ये सब जो पैरामीटर्स हैं प्लानिंग के, जो अभी हम लोगों ने लास्ट क्वेश्चन में भी देखा हुआ है, सारे ही सारे यहाँ पर भी आप ले आ देंगे। यहाँ पर भी चीज़ों को लेकर देखिए, आपको ये ध्यान रखना है कि बॉर्डर पर भी जो आर्मी होती है, जो हमारी आर्म्ड फोर्सेस हैं, they are also human and their need is also human need. That is all for this question. ठीक है, तो इसमें और कुछ बताने की चीज़ नहीं है, बस यही चीज़ थी और इस चीज़ को ईजिली टैकल किया जा सकता है। Now next question आते हैं हम लोग, पाइपलाइन नेटवर्क अक्रॉस इंडिया और रीजनल डेवलपमेंट। अगेन देखिए रीजनल डेवलपमेंट एंड प्लानिंग का क्वेश्चन है, तो रीजनल डेवलपमेंट एंड प्लानिंग का चार क्वेश्चन तो हम लोगों ने शुरुआती पाँच छः क्वेश्चन में ही, मतलब पांच क्वेश्चन तो आपका फिफ्थ में ही हो गया, and next four question, nine question में out of nine we have seen कि फोर क्वेश्चन जो है वो डायरेक्टली इस regional development and planning chapter से ही आ रहे हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है आर डी पी। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए पाइपलाइन नेटवर्क का मतलब ये है कि यहाँ पर आपने ट्रांसपोर्ट को कनेक्ट करना है आर डी पी के साथ में। ठीक है, पाइपलाइन नेटवर्क में आपको एक एग्जांपल तापी नेटवर्क तुरंत के तुरंत आपको याद होगा, ये इंटरनेशनल हो गया। बाकी हमारे नेशनल में बहुत सारे हैं, जैसे गुजरात का कांडला से मथुरा को जोड़ा गया हुआ है, पानीपत को जोड़ा गया है, तो बहुत सारे हमारे पास पाइपलाइंस है within India and you must have studied that in the making also. अब यहाँ पर क्या है कि इस पाइपलाइन नेटवर्क से एक तो तापी हो गया, एक और याद रखिएगा अमलेखगंज, ठीक है, अमलेखगंज जो कि नेपाल के साथ में बनाया जा रहा है, तो ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इंटरनेशनल ये हो गया और नेशनल में तो खैर लाइन में से लिस्ट पूरी तैयार है। अब इसका क्या है कि क्या एक्सप्लेन करना है, तो सबसे पहले आप यहाँ पर ये बता सकते हैं कि इसमें क्या है कि कॉस्ट काफ़ी कम आती है, दूसरी सस्टेनेबल होता है, तीसरी परमानेंट सिस्टम होती है, चौथी यहाँ पर जो इन्वायरमेंट है वो भी क्लीन रहेगा क्योंकि हमें ट्रांसपोर्ट बार बार नहीं करना पड़ेगा। फिफ्थ चीज़ कि ओवरऑल यहाँ पर क्या है कि कन्वीनियंट रहता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, बर्स्ट होने का कोई ख़तरा नहीं रहता है। तो कई सारे यहाँ पर जो है वो हमारे पास पॉजिटिव पॉइंट्स हैं।
क्लियर हो गया क्या चीज़ है। एंड इजी टू एक्सेस है ऑब्वियसली, एक और इजी टू एक्सेस आप लिख सकते हैं, ठीक है। These are very genuine points, straight forward आप लिख भी सकते हैं, ठीक है। तो बाकी geography के बारे में तो आप लिखेंगे ही, geographical proximity is like that if we are using pipeline method it is going to be very convenient, क्योंकि जैसे तापी है, तुर्कमेनिस्तान से लेकर के आ रहे हैं हम लोग, बीच में माउंटेन आ रही है। अब माउंटेन के कारण से क्या है कि अगर हम माउंटेन को क्रॉस करते हैं तो obviously it is going to create a huge expenditure, काफ़ी कॉस्ट आ जाएगी। तो अगर पाइपलाइन बनाएंगे तो obviously it is going to be sustainable for future also and it will be very cheap also. So का और इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक रिलेशन भी अपना बनता ही जाएगा, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रीजनल डेवलपमेंट पे आ जाएंगे तो भाई सीधी सी बात है, पेट्रोल अगर किसी को मिल गया तो उस रीजन का डेवलपमेंट तो अपने आप ही हो जाएगा। क्या एग्रीकल्चर में भी मैकेनाइजेशन है, इंडस्ट्री में भी मैकेनाइजेशन है, ट्रांसपोर्ट में भी मैकेनाइजेशन है, मार्केट में भी ट्रांसपोर्ट है यानी मैकेनाइजेशन है, तो हर चीज़ का तो इस्तेमाल यही कर रहे हैं। So this is very important for the regional development also and its impact you can easily quote. Clear हो गया। इसीलिए कहा जाता है कि transport is the connecting link for the development. तो एक लाइन याद रखिएगा कि transport is connecting link for development and you can obviously quote anywhere. ठीक है, किसने कहा पता नहीं किसने कहा, लेकिन किसी ने कहा है। नेक्स्ट आ जाते हैं, discuss the changing composition of international trade through major sea port of India. अब देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो है सी पोर्ट को लेकर के और किस तरीके से इंटरनेशनल जो ट्रेड है उसका कंपोजिशन चेंज हो रहा है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या है कि स्ट्रक्चर क्या होनी चाहिए, क्योंकि देखिए आंसर बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है, आंसर इजीली आप लिख सकते हैं। स्ट्रक्चर में इंट्रोडक्शन आप लिख देंगे और यहाँ पर बताएंगे वाटरवेज की इंपॉर्टेंस। तो वाटरवेज की इंपॉर्टेंस की इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। दूसरा, एक मैप आप ड्रॉ करेंगे और उस मैप के बेसिस पे दिखाएंगे कि किस तरीके से रिसोर्स या फिर किस तरीके से ट्रेड होती है, इंटरनेशनल ट्रेड किस तरीके से हो रही है, मतलब कि यूरोप से इंडिया या यूरोप से अफ्रीका, अमेरिका से, मतलब क्या चीज़ें हो रही हैं, उन सब चीज़ों के बारे में बताएंगे। Keeping in mind oceanic currents यहाँ पर ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि ओशियानिक करंट्स जो होती हैं वो हेल्प करती हैं इस वाटरवेज के लिए, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ओशियानिक करंट्स को नाम लिखना है। And this is what everybody will miss it, तो इस वजह से आप लिखिएगा। अब इसके बाद से आ जाइए मेन मुद्दे पे। यहाँ पर कहा जा रहा है कि कैसे composition of international trade change हो रही है। तो कंपोजिशन में आप यहाँ पर जितने भी ग्रुपिंग्स हैं उनके बारे में आप लिख सकते हैं, जैसे कि Belt and road initiative के बारे में आप बता सकते हैं। इसके अलावा this T T I P के बारे में बता सकते हैं, ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप के बारे में बता सकते हैं, टी पी पी के बारे में बता सकते हैं और साफ्टा के बारे में बता सकते हैं, ठीक है, जो साउथ एशियन के साथ में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया गया है। इसके अलावा आप सार्क के बारे में भी बता सकते हैं, ठीक है, बी बी I N के बारे में बता सकते हैं। ये सब क्या है, ये सब बेसिकली एक तरीके से ट्रेड ही तो हो रही है सी पोर्ट के थ्रू। कालादान मल्टी नेशन कालादान के बारे में बता सकते हैं, मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है, ठीक है। तो ये सब अल्टीमेटली क्या है कि आप इन सब चीज़ों को कंपोजिशन के ही माध्यम से दिखाएंगे कि हमारी जो ट्रेड हो रही है वो नेबरिंग कंट्रीज़ और किस तरीके से डेवलप्ड कंट्रीज़ के साथ में हो रही है। आर सी ई पी भी लिखना चाहें तो आर सी ई पी लिख देख सकते हैं, although we do not we are not having part in that. Quad grouping के बारे में अगर लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं कि Quad is again is going to be a very polar group for the geopolitics of world, so that is again very important thing. तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं composition. That's all for this question, काम खत्म हो गया, यही आपको लिखना है। तो ये इजी क्वेश्चन है, ज़्यादा कोई बड़ी चीज़ नहीं है एंड ईजिली डील भी किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, peri urbanization has created enormous environmental problem, ठीक है। पेरी का मतलब होता है पेरीफेरी, ठीक है, this is periphery या पेरीफेरल अर्बनाइजेशन। अब देखिए क्या है कि मान लेते हैं कि this is suppose urbanized area, ठीक है, अर्बनाइज्ड एरिया है और अर्बनाइज्ड है तो सीधी सी बात है डेंस भी होगा। अब डेंस है तो उसके आसपास और भी पेरीफेरी में लोग बनना अगर रहना शुरू कर देंगे, स्लम के फॉर्मेट में रहना शुरू कर देंगे, तो it is going to be hugely dense, बहुत ज़्यादा डेंस हो जाएगा। और इस डेंसिटी के कारण से ऑब्वियसली इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स होंगे ही होंगे, क्योंकि अगर स्लम बनाएंगे तो स्लम बनाएंगे तो सीधी सी बात है फॉरेस्ट को काटेंगे ही काटेंगे, पेड़ जो भी रहेंगे ट्रीज उनको कट करेंगे ही कटेंगे, और अल्टीमेटली इनको ट्रांसपोर्ट से जोड़ने के लिए और पोल्यूशन और बड़ा खतरा, तो इन्वायरमेंटल डैमेज बहुत बड़ा है, ठीक है। इसके अलावा हाउसिंग प्रॉब्लम भी होगी, तो ये भी अपने आप में बड़ा है। कुकिंग करेंगे लोग घर पे बैठ करके, वो भी अपने लिए खतरा ही है। पॉपुलेशन की संख्या बढ़ाएंगे, मार्क्सियन थ्योरी क्योंकि यहाँ पर ये लोग लगाएंगे, और मार्क्स कहेगा, मार्क्स जो है अल्टीमेटली इन्वायरमेंट को ख़राब कर देगा। तो इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम तो बहुत ज़्यादा है और वो दिख गया आपको कि इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम कैसे है, ठीक है। अब आगे क्या बोलता है, discuss their causes and consequences with reference to N C R region of India. अब देखिए अगर एन सी आर के बारे में अगर आप आते हैं तो एन सी आर क्यों बनाया गया था? एन सी आर का तो सिंपल रीजन था। देखिए एक्चुअल में क्या था कि दिल्ली में सारी इंडस्ट्रीज जो है वो सेटअप हो रही थी। यही वाला दिल्ली मान लेते हैं कि ये दिल्ली है, तो दिल्ली में क्या है सारी इंडस्ट्रीज सेटअप हो रही हैं। सेटअप होने के कारण से एक समय पे क्या हुआ कि इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम यहाँ पर बहुत ज़्यादा बढ़ गया, डेंस काफ़ी ज़्यादा हो गया। तो अब क्या है कि now next option is कि जो भी कंट्री जो भी इंडस्ट्रीज़ यहाँ पर हैं वो पेरीफेरी पे जा करके शिफ्ट हो जाएं। बट प्रॉब्लम क्या है कि दिल्ली का जो बॉर्डर लगता है वो राजस्थान से भी लगता है, हरियाणा से भी लगता है, यू पी से भी लगता है।
अब क्या है कि अगर किसी इंडस्ट्री को कुछ भी सेटअप करना होगा तो यूपी भी गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ेगी, क्योंकि लैंड तो स्टेट प्रॉपर्टी है। राजस्थान की गवर्नमेंट से भी परमिशन लेना पड़ेगा, हरियाणा के भी गवर्नमेंट से परमिशन लेना पड़ेगा। अब एक आध लोग अगर रोक दिए तो सीधी सी बात है कि अपना इंडस्ट्रियल सेटअप नहीं कर पाएंगे। तो इस कारण से नया मुद्दा निकल के आया एन सी आर का कि भैया ये रहेगा सेंट्रल सब्जेक्ट और ये रहेगी सेंटर के अंडर में, एक जगह पे परमिशन लेने आएंगे, सब जगह का परमिशन मिल जाएगा। तो एन सी आर बना दिया गया। अब एन सी आर के बनाने के कारण से यूपी में जो एरिया फॉरेस्ट में था, पूरा फॉरेस्ट एरिया था, गाजियाबाद हो गया, ग्रेटर नोएडा हो गया या अब नोएडा हो गया, वो अल्टीमेटली फॉरेस्ट के कटिंग होने के बाद में पूरा का पूरा इंडस्ट्रियल एरिया बन गया। इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम अपने आप में। तो अल्टीमेटली कॉजेज बता दिया आपने, कंसिक्वेंसेज ये दिख रहा है, क्वेश्चन हो गया तैयार, आंसर हो गया तैयार। तो इजी क्वेश्चन था, ज़्यादा कुछ खास था नहीं। स्ट्रक्चर में सिंपली आप क्या यूज़ करेंगे, सबसे पहले आप बताएंगे कि अर्बनाइजेशन प्रॉब्लम क्या है। अर्बनाइजेशन के प्रॉब्लम से आप क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे। पेरिफेरल या फिर पेरी अर्बनाइजेशन के बारे में आप बताएंगे चीज़ों को, और फिर इसको लिंक कर देंगे इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम से। लेकिन इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम आप एक्सप्लेन नहीं करेंगे, आप केवल और केवल बता देंगे it is going to create a huge disastrous environmental damage. ठीक है, अब इसके बाद से आप आ जाएंगे मेन मुद्दे पर एन सी आर के। एन सी आर को आप एक्सप्लेन करेंगे, यही वाली चीज़ जो मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन की है। ठीक है, तो एन सी आर को आप एक्सप्लेन करेंगे। एक्सप्लेन करने के बाद आप ये बताएंगे कि how it is going to create a huge environmental problem again. अब मेन मुद्दे पे आ जाइए कि कॉजेज़ क्या हैं। तो कॉजेज़ आप बता देंगे कि भाई पॉपुलेशन बढ़ेगी, माइग्रेशन बढ़ेगा, लैंड पर रिसोर्स पर प्रेशर पड़ेगा, इंडस्ट्री सेटअप होनी जाएंगी, ट्रांसपोर्ट लिंक बनानी पड़ेगी, गवर्नमेंट को और भी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो डेवलप करना पड़ेगा। तो क्या है, सब इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम है। कॉन्सिक्वेंस पे आ जाएंगे, कॉन्सिक्वेंस बता देंगे कि भाई यहाँ पर जो है कंजेशन होना शुरू हो जाएगा, व्हीकल्स की संख्या बढ़ जाएगी, एयर पोल्यूशन हो जाएगा, एयर क्वालिटी डिग्रेड कर जाएगी। तो इस तरीके से अल्टीमेटली आपका ये स्ट्रक्चरिंग हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। क्लियर हो गया क्या चीज़ है? तो यहाँ पर ये काम आप कर सकते हैं। क्वेश्चन ये उठता है कि ये तो अगेन बड़ा जनरल हो गया, यहाँ पर हम geography क्या लिखेंगे, मॉडल्स क्या अपनाएंगे। सीधे सीधे आप सेटलमेंट वाला जो मॉडल है उस मॉडल को आप अपनाते जाएंगे कि सेटलमेंट के कारण से क्या क्या चीज़ें, कौन कौन से हमारी चीज़ें डेवलप होती आएंगी। जैसे कि हमारा जो फ्रीडमैन का ही कंसेप्ट था, कोर पेरिफेरी का कंसेप्ट, तो कोर पेरिफेरी में क्या है कि अब सिस्टम लगते आएगा और अल्टीमेटली ये पूरा का पूरा नेटवर्क एन सी आर का बन जाएगा। तो फ्रीडमैन की थ्योरी एक तो आप लिख सकते हैं, दूसरा गुन्नार मिर्डल का कंसेप्ट लिख सकते हैं, क्यूमुलेटिव कॉजेशन, ये भी अपने आप में एक बड़ा कंसेप्ट हो जाएगा सेटलमेंट के लिए। क्रिस्टॉलर की थ्योरी लिख सकते हैं क्योंकि ये भी आपने सेंट्रलिटी फिक्स करनी है, एंड सेंट्रलिटी के कारण से प्राइमेट सिटी, प्राइमेट सिटी के कारण से ह्यूज पॉपुलेशन, एंड अल्टीमेटली आपका पूरा का पूरा अर्बनाइजेशन हो गया तैयार, काम खत्म हो गया। ये आपकी थ्योरी हो गई, ये आपका कंटेंट हो गया, स्ट्रक्चरिंग हो गई। That's all for this question. Now आ जाते हैं अपने अंतिम क्वेश्चन पे। लास्ट क्वेश्चन हमारा फर्स्ट पार्ट कहता है describe the changing regional morphology of rural settlement in India. Straight forward question, कुछ नहीं करना है, रीजनल मॉर्फोलॉजी और वो भी रूरल सेटलमेंट के बारे में बताना है। आप देखिए लीनियर भी होता है, फिर उसके बाद अब जैसे रिवर वगैरह के पास में लीनियर हो जाता है, हैमलेट्स भी होते हैं, सर्कुलर भी होते हैं, ये सब आप पढ़े हुए हैं और नहीं पढ़े तो माजिद हुसैन उठाइए, सीधा सीधा क्वेश्चन है, पढ़ लीजिए, काम खत्म। और इसमें कुछ स्ट्रक्चरिंग वाली बात भी नहीं है, स्ट्रेट फॉरवर्ड आपका क्वेश्चन है, स्ट्रेट फॉरवर्ड आपका आंसर है। The only thing that is going to impact is the physiology. तो जो फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसी को उसी के बेसिस पे सेटलमेंट होना शुरू हो जाएगी। अब ये माउंटेन एरिया में अलग होती है, रिवर एरिया में अलग होती है, प्लेन एरिया में अलग होती है। तो जो भी तरीका है वो सब आपको सेटलमेंट uh, में जो माजिद हुसैन बुक में है उसी सेटलमेंट के बेसिस पे आपको एरियाज मिल जाएंगे। Obviously it is going to be impacted by the physical characteristics of the region और अल्टीमेटली आपका आंसर तैयार। तो we are not going into it. Next question है startup may play important role in giving fillip to economic growth in India. अब स्टार्टअप के बारे में, स्टार्टअप का मतलब भूल जाइए, यहाँ कुछ स्टार्टअप लगा है, यहाँ पर बस आप बता दीजिए इंडस्ट्री सेटअप, इंडस्ट्रियल सेटअप, ठीक है, इंडस्ट्रियल सेटअप। अब ये इकोनॉमिक ग्रोथ को जन्म देगा, तो इसमें कौन सी नई बात है, सही बात है, इकोनॉमिक ग्रोथ तो जन्म देगा ही देगा, क्योंकि यहाँ पर जो मैन्युफैक्चरिंग होगी वो मैन्युफैक्चरिंग सीधी सी बात है फ्रीडमैन के कंसेप्ट को लेकर के आएगा, गुन्नार मिर्डल के कंसेप्ट को लेकर के आएगा, ठीक है, इसके अलावा और वेबर के कंसेप्ट को लेकर के आएगा, वेबर के बेसिस पे क्रिस्टॉलर को आप लिंक कर देंगे, इन सब के बेसिस पे रोस्टोव को आप लिंक कर देंगे, growth pole growth model, Perroux and Bodeville को भी आप कनेक्ट कर देंगे, सब तो लिंक हो गए। इकोनॉमिक ग्रोथ क्यों नहीं होगा? तो सारा का सारा जितना भी इकोनॉमिक मॉडल आपने पढ़ा है वो सारे इकोनॉमिक मॉडल को उठा करके ले करके आइए, लिख दीजिए। स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन, केवल आपको मॉडल उठा उठा करके लिखते आना है, मॉडल को एक्सप्लेन करना है, लेकिन डायरेक्ट टर्म में नहीं, उसको केवल एग्जाम्पल के बेसिस पर आपको इंक्लूड करते जाना है। तैयार हो गया आपका आंसर, इजी क्वेश्चन, सबसे इजी क्वेश्चन हो गया। लास्ट क्वेश्चन आ जाते हैं। लास्ट क्वेश्चन है कि is the land border of India with its neighbouring countries a cultural divide और अ डिवाइडेड कल्चर। अब देखिए ये ऐसा एक क्वेश्चन है जो जिस तरीके से आप चलाना चाहेंगे वैसा चलेगा, बहुत ही ऐसा इंटरव्यू टाइप का क्वेश्चन है। देखिए लैंड बाउंड्री ऑफ इंडिया का मतलब ये हो गया कि लैंड बाउंड्री है, माउंटेन वाली नहीं। तो लैंड बाउंड्री के कारण से अब आपका आ गया पाकिस्तान, बांग्लादेश, ठीक है, और मेन तो यही है नेपाल, ठीक है। बाकी माउंटेन बाउंड्री पे अगर आ जाएंगे तो वहाँ पर आपकी Afghanistan, keep in mind Afghanistan, ठीक है, P O K is part of India, तो अफगानिस्तान, चाइना एंड भूटान, ठीक है, एंड म्यांमार ऑब्वियसली। देखिए म्यांमार का जो बॉर्डर है वो प्लेन एरिया से भी है, यहाँ पर मणिपुर का एरिया है, मणिपुर के साथ में यहाँ पर तामू विलेज पड़ती है और उसके बेसिस पे आप म्यांमार में जा सकते हैं, ठीक है। सो ये एरिया, इनफैक्ट कभी टूरिज्म या कभी घूमने का मौका मिले तो I would recommend you to go Myanmar. इसलिए नहीं कि म्यांमार में क्या है क्या नहीं है वो अलग चीज़ है। इंडिया से जब आप म्यांमार में जाते हैं तो आपको कई चीज़ें बदल जाती हैं, बॉर्डर बस क्रॉस किया आपने, चीज़ें बदल गई, लॉज बदल जाते हैं, गाड़ियों की सीट बदल जाती है, ड्राइविंग सीट बदल जाती है, ट्रैफिक रूल्स बदल जाते हैं, तो वही चीज़ होती है, जज्बात बदल जाते हैं, सब कुछ बदल जाते हैं। So that is the thing here. So यहाँ पर लैंड बाउंड्री क्या क्या लग रही है पता चल गया, नेबरिंग कंट्री आपको पता चल गया, कल्चरल डिवाइड, डिवाइडेड कल्चर। अब देखिए कल्चरल डिवाइड है जहाँ पर आप रिलीजियस, लिंग्विस्टिक, ट्राइबल, ठीक है, ट्राइबल कल्चर और फूड हैबिट या कोई भी कल्चर और लेना चाहें उसके बेसिस पे दिखा सकते हैं कि how this is going to change, ठीक है। तो ये कल्चरल डिवाइड आप दिखा सकते हैं कि जैसे इंडिया एक सेक्युलर नेशन है, नेपाल एक हिंदू नेशन है, म्यांमार एक बुद्धिस्ट नेशन है, भूटान एक बुद्धिस्ट नेशन है, पाकिस्तान इस्लामिक नेशन है, अफगानिस्तान इस्लामिक नेशन है। तो इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट कल्चर दिखा सकते हैं और कैसे ये चेंज हो रही है। ऑब्वियसली यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होगी और वो होगी ट्राइबल ट्राइब्स, जो ट्राइब्स थी जैसे मेडिटेरेनियन ट्राइब, ऑस्ट्रेलॉयड, ठीक है, नॉर्डिक्स हो गई या नेग्रिटोज हो गई, इनको आप लिख सकते हैं यहाँ पर और साथ ही साथ में एक मैप बना सकते हैं और कैसे ये डिस्ट्रीब्यूट हुए उनका आप डिस्ट्रीब्यूशन दिखा सकते हैं। That is the important thing. Divided culture के बेसिस पे आप ये दिखा सकते हैं कि इन the past जब कंट्रीज़ का इस तरीके से लैंड बाउंड्री या पॉलिटिकल बॉर्डर डिज़ाइन नहीं हुआ था तो उस समय all the things were same and उस समय एक डिवाइडेड कल्चर के बेसिस पे था। तो ये एक ऐसा क्वेश्चन है। अच्छा, यहाँ पर कुछ पर्सपेक्टिव की भी चीज़ें आप दिखा सकते हैं, ठीक है, जैसे कि हमारा हेरोडोटस के बारे में से स्टार्ट कर सकते हैं। हेरोडोटस के अलावा आप आ, बाकी और भी चीज़ों को लेके आ सकते हैं, जैसे विडाल साहब हो गए, या फिर रिश्तहोफन को लेकर आ सकते हैं, रेडजिल को लेकर के आ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आप हम्बोल्ट को भी लेके आ सकते हैं क्योंकि इन्होंने भी मेक्सिको के ही एरियाज़ को, मेक्सिको के ट्राइब्स को डिस्कस किया हुआ था, ठीक है। इसके अलावा आप हंटिंगटन को लेकर के आ सकते हैं, एलन सेम्पल को लेकर के आ सकते हैं। तो ये वो कंट्रीब्यूटर्स हैं जो लोग लेकर के आ सकते हैं in terms of the cultural divide और डिवाइडेड कल्चर। और बाकी It all depends कि आप किस डायरेक्शन में लेकर के आंसर को जाना चाहते हैं, उसी के बेसिस पे चला जाएगा। आप कल्चरल डिवाइड पर भी जा सकते हैं और डिवाइडेड कल्चर पे भी जा सकते हैं। अगर आप डिवाइडेड कल्चर पे जाएंगे तो यहाँ पर आपकी पॉलिटिकल थ्योरीज भी लिंक हो जाएंगी, जैसे कि रिमलैंड की थ्योरी, ये भी जो है लिंक हो जाएगी, मकाइंडर की थ्योरी यहाँ पर लिंक हो जाएगी, because you are going to discuss the political borders. ठीक है, तो पॉलिटिकल बॉर्डर वाली चीज़ भी हो जाएगी। और अगर आप कल्चरल डिवाइड पर जाएंगे तो आप इस चीज़ को, ट्राइबल वाले कल्चर को देखेंगे। तो देखिए जिधर की साइड आप लिखना चाहेंगे वो मॉडल आप इंटीग्रेट कर देंगे। कुछ चीज़ें होंगी जो कॉमन होंगी, अदरवाइज मोर और लेस जो थिंग्स होंगी वो डिसाइड करेंगी कि आपको किस डायरेक्शन में आंसर को लेकर के जाना है। क्लियर हो गया? So this is again a very interesting question and again आप इसको लिख करके अपने आंसर को सेंड कर सकते हैं on recognition I A S at gmail dot com for evaluation and feedback. So this is the end for two thousand eighteen paper. We have discussed paper one as well as paper two. Next class में हम लोग ट्वेंटी सेवनटीन के पेपर को डिस्कस करेंगे। I hope that this discussion is giving you some inputs and concept clarity और कैसे उसको अप्लाई करना है वो भी आपको समझ में आ रही होगी। So that's it for today and we will meet on tomorrow. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.